अला एवरिवन, स्वागत है आपका शिक्षा मेडिक्स के यूट्यूब एजुकेशना चैनल में तो आज का हमारा टॉपिक है संस्टोक या जिसे हम हिंदी में लू लगना भी कहते हैं और जिसे हीट स्टोक भी कहा जाता है तो संस्टोक के हम बात करें तो संस्टोक को हीट स्टोक भी कहा जाता है ये तो हमने देख लिया और इसका में मतलब क्यों होता है संस्टोक तो संस्टोक में क्या होता है जो हमारे बाड़ी का जो टेंपरेचर होता है वो इंक्रीज हो जाता है वो बढ़ जाता है जैसे अगर हम Fahrenheit में देखे तो 104 तक temperature जा सकता है हमारे body का या फिर Celsius में हम देखे तो 40 degree से ज़ादा Celsius तक हमारा temperature चले जाता है body का तो Sunstroke जो है यह एक Life Threatening Condition है मतलब की जानलेवा condition है जिसमें हमारे body का जो heat regulating system है वो fail हो जाता है मतलब जो हमारे body का जो temperature है तो हमारे body में mechanism होता है कि जब बुखार आएगा या फिर temperature चड़ेगा तो अपने आप down भी हो जाएगा कम भी हो जाएगा लेकिन Sunstroke में होता क्या है वो हमारे जो heat regulating system fail होने के वज़े से वो जो temperature है वो जल्दी से down नहीं होता इसलिए यह एक life threatening condition होती है कुछ condition में emergency treatment भी इसमें बहुत need रहती है अगर हम इसके कुछ कारण देखे causes हम देखे तो जो heat wave के context में आते है उनमें Sunstroke होने के chances जादा रहते है उसी के साथ high temperature में जो जादा तर रहते है heavy work करते है sunlight में direct heat के contact में अगर कोई आता है और जो पानी कम consume करता है मतलब पानी जादा पीता नहीं है या फिल पानी कम पी रहे है तो उन condition में भी Sunstroke होने के chances बढ़ जाते है अब कारण हमने देख लिए अब इसके sign और symptoms हम कुछ देखे तो उसमें weakness, red skin, headache, breathing में increase हो जाती है breathing patient की, heart rate increase हो जाएगी, nausea और vomiting हो सकती है और एक main अगर हम sign और symptoms है के तो जो temperature होता है body का वो increase हो जाता है वो बढ़ जाता है उसी के साथ बहुत ज़्यादा प्यास लगेंगी, rapid pulse रहेंगी, उसी के साथ confusion रहेंगा patient को, उसी के साथ agitation रहेंगा, मतलब घबरहाट से होगी, loss of consciousness हो सकती है patient को, और seizures and coma की condition, मतलब यह कुछ serious condition होती है, seizures and coma की, तो यह कुछ इसके sign और symptoms है, अगर हमने sign और symptoms देखे, पर इसका prevention क्या होगा, अगर इससे हमें बचना है तो हमें क्या करना है, तो सबसे पहले जो alcohol consume करते हैं, तो उनको alcohol बिल्कुल consume नहीं करना है, बाहर ज बाहर का खाना हमें नहीं खाना चाहिए, उसी के साथ जो कपड़े होते हैं, पतले कपड़े हमें पहनने चाहिए, ज्यादा मोटे कपड़े हमें नहीं पहनने चाहिए, उसी के साथ थंडे पानी से हमें नहाना चाहिए, शावर रहना चाहिए थंडे पानी का, और बहुत अगर कुछ बाकी precautions हम देखे कि prevention में क्या कर सकते है तो watermelon आप खा सकते है या फिर watermelon का juice आप ले सकते है raw mango juice आता है जिसे आम का पन्ना काया जाता है वो भी आप पी सकते है butter milk आता है वो भी आप consume कर सकते है ग्रेप्स अंगूर खा सकते हैं लेमन जूस पी सकते हैं और कोकोन शबद ये कुछ फ्रूट्स के जूस है जो आप पी के हिट स्टोक से या फिर संस्टोक से बच सकते हैं अगर टीटमेंट की हम बात करें तो जो प्राइमरी टीटमेंट रहेंगा पेशन का तो उससे सिधा लिटाना है हमें और जो उसके पैर है उसके नीचे कुछ पीलो या फिर कुछ टॉयल वगरे आप लपेट के रख देंगे जिसके वज़य से उसके जो पैर हो थोड़े से हवा में रहेगे उसी के साद कुछ पंखा वगरा लगा देंगे उसके पास पानी वगरे मतलब पोच लेना है जिस वज़े से जो है ना हमारे बॉडी का टेंपरेचर वो धिरे-धिरे कम हो जाएगा तो यह कुछ प्राइमरी हो गया लेकिन अग इसके आगे की हम ट्रीटमेंट डेके तो ऐसे कंडिशन में हमारे हाथ में पेशन्ट की कंडिशन नहीं है सीरियस प्रोडीमेका तो उसको बैलेंस किया जाता है तो उसमें हम क्या लगाएंगे जैसे डेक्स्ट्रॉज हो गया परसेंट, 50-25% लगाया जाता है क्योंकि जन्रली क्या होता है ऐसे कंडिशन में पेशन्ट का जो शुगर लेवल है वो भी ड्रॉक हो जाता है तो इसलिए डेक में की प्रॉब्लेम है तो से रिडियूस करने के लिए मतलब शिवरिंच को कम करने लिए मसल रेलक्षण त्हम में देने पड़ते है जो diesem तो अगर वो हम देंगे पेशन को वह एक अंडर करते हैं को कम करने के लिए तो उसमें हम देखें तो अलप्राज़ोलम है, डाइज़ेपाम है, लोराज़ेपाम है, तो ये कुछ बिंजोडाइज़ेपिन है, जो मेडिकल सुपर विजन के अंडर ही आपको दिये जाते हैं. उसे के साथ हम देखे तो एसीडोसिस, सीवेर एसीडोसिस की कंडिशन हो जाती है, तो उसमें कुछ alkalizing agents पेशन को दिये जाते हैं, जैसे sodium bicarbonate, manitol, तो जैसे हमाँ आपको यह सब medicine बता रहा हूँ, तो यह आपको medicine super region के अंदर ही लेने हैं, मतलब डॉक्टर के सामने हैं, और अगर हमें इसके कुछ warnings देखें, तो यह आपको जानना बहुत ज़री है, इसमें क्या होता है, आपको जो NSAID, एसके जो Nassets class के जो medicine है, तो वो आपको नहीं लेने हैं, तो इसमें क्यों problem क्या है, तो जो paracetomol, aspirin है, iboprofen है, यह medicine नहीं लेनी है, तो यह जो है, वो fever, म तो थैंक यू, यह था complete video, अमरा sunstroke के बारे में, लेकिन कोई भी drug या फिर कोई भी medicine लेने से पहले हमें डॉक्टर को जरूर बताना चाहिए, मिलते हैं अगले video में, थैंक यू